नमस्कार दोस्तों, रसोई किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे गणपति स्पेशल मोदक, जो हम चावल के आटे से बनाएंगे। उसमें नारियल का स्टफिंग भरेंगे। चलिए बनाते हैं, उसकी बताते हैं सामग्री आगे। ये हमने दो टेबलस्पून काजू लिया है, दो टेबलस्पून बादाम, दो टेबलस्पून हमने किशमिश लिया है, चार इलायची, आधा कप हमने गुड़ लिया है, गुड़ को हमने काट लिया है। ये हम एक कप चावल का आटा लेंगे, ये घर का ही पिसा हुआ है। नारियल को हमने छोटे टुकड़ों में काट कर पीस लिया है मिक्सी में, आप कद्दूकस कर सकते हैं। एक भगोना लेंगे जो मोटे तले का हो, उसमें हम दो कप पानी डालकर गर्म करेंगे। एक चौथाई चम्मच हम नमक डाल देंगे, दो चम्मच हम घी डाल देंगे। अब उसमें हम चावल का आटा डालकर लम्स न पड़ने पाए इतना हमको चलाना है। चलाते हुए आटे को गाढ़ा करना है। अगर गांठें पड़ गई तो अच्छे से मोदक हमारा नहीं बनेगा, इसलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा पानी डाला है। अगर आपका आटा पतला है, बारीक है, तो उसमें आप डेढ़ कप पानी डाल सकते हैं। मैंने दो कप डाला था। थोड़ा समय लगता है ज़्यादा पानी डालने में और कोई दिक्कत नहीं होती है। ये हमने आटे को पका लिया है, गाढ़ा भी हो चुका है। अभी ठंडा होने के बाद अच्छा हो जाएगा। एक कढ़ाई चढ़ाकर जिसमें हम डालेंगे घी दो चम्मच, पिसा हुआ नारियल। ये मैंने सूखा नारियल का यूज किया है, आप ताज़े नारियल का भी यूज कर सकते हैं। हल्का ही भूनना है, ज़्यादा जलाना नहीं है। अब हम बाकी के जो मेवे हैं उनको भी डाल देंगे। आप इनको थोड़े मात्रा में भी बना सकते हैं। अच्छे से हम भून लेंगे, इसमें सौंधी सौंधी खुशबू आने लगेगी। ये मोदक बहुत ही टेस्टी बनते हैं, बहुत ही स्वाद में अच्छे लगते हैं। अब हमने गुड़ डाल दिया है। गुड़ को डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको ज़्यादा पकाना नहीं है। अच्छे से गुड़ हमारा मेवे में मिक्स हो जाए, बस इतना ही रखना है। इलायची भी हमने कूट कर डाल दिया है, किशमिश भी। इलायची से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अच्छे से मेवा में मिक्स हो चुका है गुड़। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। चलकर हम आटा चेक करते हैं।
ये अच्छे से ठंडा हो चुका है और पक भी गया है। हमने एक कटोरे में निकाल लिया है। ठंडा है बिल्कुल। ठंडा ही हो जाए तभी इसको भरेंगे। इधर आटे को हम निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए। बहुत ही अभी गर्म है और ये अच्छे से पक भी गया है। थोड़ा सा हाथों में घी लगाएंगे और आटे को तैयार कर लेंगे। बहुत ही अभी गर्म लग रहा है, थोड़ा सा हम और ठंडा होने देंगे। अब ये ठंडा हो चुका है। अब हम घी लगाकर हाथों में इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया हमारे ये मोदक बनकर तैयार होंगे। बाईस अगस्त को गणपति आ रहे हैं तो ज़रूर इसको पहले से ही बनाकर तैयार करें, गणपति खुश हो जाएंगे। पहले मैं हाथों से बनाकर दिखा रही हूँ कैसे बनते हैं। मैं इसको पहली बार बना रही हूँ। ऐसे हम हाथों से भी बना सकते हैं। अब हम मोल्ड से बनाएंगे। मोल्ड में हम पहले घी लगा लेंगे जिससे हमारे मोदक अच्छे से निकल जाएं, चिपके ना। अब अच्छे से हाथों में बंद करके दबा लेंगे और इसमें आटा भरेंगे चावल का। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो ज़रूर बताइएगा। अब हम एक चम्मच जितना आ सके इसमें उतना स्टफिंग भर देंगे और ऊपर से थोड़ा सा आटा से इसको पैक कर देंगे। अब इसको हम खोलकर मोदक निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है मोदक मोल्ड से। बहुत ही बढ़िया हमारे मोदक बनकर तैयार हुए हैं। ऐसे ही हम सारे मोदक बनाकर तैयार कर लेंगे। दूसरा भी हमारा मोदक बन गया है। सारे मोदक बनाकर तैयार कर लेंगे। ये जो हमने हाथ से बनाया था इसको हम मोल्ड में भरकर देखिए इसमें शेप दे रहे हैं। वैसी शेप आपको ना अच्छी लगे हाथ से तो मोल्ड से ही बनाएं।
एक भगोना लेंगे जिसमें हम मोदक को भाप में पकाएंगे। मेरे पास स्टीमर नहीं है तो मैं जाली में स्टीम करूंगी। ये फल धोकर रखने वाली जाली है। इसमें हम घी लगाएंगे जिससे हमारे मोदक चिपके ना। एक एक करके हम सारे मोदक रख देंगे जितने आ सकते हैं। चार से पाँच मिनट तक हम इसको भाप में पकाएंगे। थाली से ढक देंगे ऊपर से। सात मिनट हो गया है, हम मोदक को चेक कर लेते हैं। मोदक हमारे अच्छे से पक चुके हैं। आप देख सकते हैं इसमें चमक आ गई है। यही निशानी है, ये थोड़े से टाइट हो जाते हैं और चमक आ जाती है तो ये पकने की निशानी है। बहुत ही सुंदर हमारे मोदक बने हैं और बहुत ही बढ़िया पक चुके हैं। ज़्यादा देर इसको पकाना नहीं पड़ता है। अब हम पके हुए मोदक को ठंडा हो चुका है तो अब निकाल लेंगे एक प्लेट में। बहुत ही बढ़िया मोदक हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। बाकी के जो मोदक हैं उनको भी हम पकने के लिए रख देते हैं। सारे मोदक हम ऐसे ही सात मिनट के लिए पकाएंगे। अब हम मोदक को काट कर आपको दिखाएंगे कितने बढ़िया हमारे मोदक बने हैं। बहुत ही सुंदर है। अगर आपको पसंद आते हैं तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आई है। काट कर हम दिखा रहे हैं, ये पके हुए हैं। काटने में देखिए आटे जैसे नहीं लग रहे हैं क्योंकि ये पक चुके हैं। अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। देखने के लिए धन्यवाद।